दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सी you C E T का updates, Central University Common Entrance Test. C U मतलब central university, C E T means common entrance test, जो कि दो हज़ार इक्कीस में चौवन central university का होने जा रहा है और इसके लिए सेवन मेंबर्स की कमेटी गठित हुई है। तो अपडेट के बारे में बताऊंगा और सी you C T क्या पहले होता था या नहीं होता था ये भी बताऊंगा। अगर होता था तो क्या एग्जाम्स का पैटर्न होता था, क्योंकि जब भी आप एडमिशन लेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि आपका एग्जाम पैटर्न्स क्या है, तभी तो आप तैयारी कर पाएंगे। तो तैयारी करने के लिए अभी जब तक कमेटी के रिपोर्ट नहीं आती तब तक आप कुछ ना कुछ तैयारी करते रहिए। एकदम से सर्जिकल स्ट्राइक की तरह नोटिस आ गई तो आप एक महीने पंद्रह दिन में कैसे तैयारी करेंगे, क्योंकि अभी देश में कुछ सालों से रातों रात लॉकडाउन लगा दिया जाता है, रातों रात नोट बदल दिया जाता है, रातों रात क्या क्या हो जाता है, कानून भी पास हो जाते हैं। तो आप ये नहीं कह सकते कि आगे मुझे टाइम मिलेगा एंट्रेंस एग्जामिनेशंस का, तो आपको अभी से तैयारी करनी होगी। तो अभी से तैयारी करने के लिए मैं आपको अपना ऐप भी डेवलप करवा रहा हूं कि कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशंस की आपकी तैयारी हो। इसके साथ क्लास इलेवेंथ वाले, नाइन्थ वाले, सिक्स्थ वाले, डिप्लोमा इंजीनियर इंजीनियरिंग वाले, चाहे बी एच यू, चाहे ए एम यू, चाहे जामिया की बात हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी, सबका मैं टेस्ट की तैयारी करवाना शुरू कर रहा हूं। तो मुझे आपको हेल्प करने के लिए आपको भी सपोर्ट करना होगा। तो आपको क्या सपोर्ट करना होगा, मेरे टेलीग्राम का एक लिंक दूंगा वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके आपको टेलीग्राम ऐप को ज्वाइन करना होगा। मेरे टेलीग्राम ऐप में डे बाय डे ऐप की अपडेट आती रहेगी, कौन कौन से कोर्सेज शुरू हो रहे हैं, किसकी पढ़ाई शुरू हो रही है ऐप पे, उसका भी अपडेट मिलता रहेगा। तो आपको करना होगा टेलीग्राम ऐप का ज्वाइनिंग। उससे पहले सी you C T के बारे में जान लेते हैं कि सी you C T क्या है, सी you C T की जरूरत क्या पड़ी है। सबसे पहले बात यही करते हैं। डी यू में लास्ट ईयर कट ऑफ चला गया था हंड्रेड परसेंट। मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, मजाक नहीं कर रहा हूं, ये सही बात है। हंड्रेड परसेंट कट ऑफ चला गया था Lady Shri Ram college for women में तीन कोर्सेज का। In addition, the cutoff for thirty courses offered at college affiliated by D U was more than ninety-nine percent. तो आप बताइए कि सौ परसेंट लाने के बावजूद भी डी यू में एडमिशन नहीं होता है। यही है मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन होने का दिक्कत है। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में कुछ रूल्स ऐसे भी हैं कि कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशंस करवाना सारे central university का। तो हर स्टेट बोर्ड का अलग अलग मार्क्स आता है, यूपी का अलग आता है, बिहार का अलग आता है, बंगाल का अलग आता है, अरुणाचल का अलग आता है, तमिलनाडु का अलग आता है, केरल का अलग आता है। सबका आप हंड्रेड परसेंट या नाइन्टी परसेंट एक जैसा टैलेंट नहीं है। हो सकता है यूपी के साठ परसेंट वालों को ज्यादा ज्ञान हो और सीबीएसई का अस्सी परसेंट वालों को उतना ज्ञान ना हो, तो परसेंटेज बहुत ज्यादा वेरी करता है। अट्ठानवे परसेंट, निन्यानवे परसेंट सीबीएसई वाले बहुत लाते हैं, तो बिहार बोर्ड वाले, यूपी बोर्ड वाले पीछे रह जाते हैं, डीयू में एडमिशन नहीं हो पाता है। और सबसे ज्यादा देश की जनसंख्या यूपी बिहार से ही है और यूपी बिहार को ही नजरअंदाज किया जाता है, और भी जितने भी स्टेट बोर्ड से सबका नजरअंदाज कर दिया जाता है जब मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन होता है तब। तो मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन ना हो, गांव के बच्चे भी आए दिल्ली यूनिवर्सिटी में, उसके लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशंस करवाया जा रहा है। तो इसका फुल फॉर्म क्या हुआ होगा? फुल फॉर्म होगा central university common entrance test. ये आपको पता चल गया। क्या यह पहले नहीं हुआ था? तो मैं आपको बता दे रहा हूं कि पहले भी होता था, लेकिन चौवन central university का नहीं होता था। तो अब डीयू ने साफ साफ क्लियर किया है कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का वेटेज होगा, यानी बारहवीं के मार्क्स को फिफ्टी परसेंट लिया जाएगा और आपका जो सीयू सेट का टेस्ट होगा उसका फिफ्टी परसेंट वेटेज। लेकिन जामिया एएमयू बीएचयू में मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन नहीं होता है, तो मुझे नहीं लगता है कि ये स्कीम उसमें भी लागू होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट डर गए थे कि बारहवीं का मार्क्स को नहीं काउंट किया जाएगा, तो बारहवीं का मार्क्स को भी काउंट किया जाएगा। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात है, हो सकता है जामिया में बारहवीं के मार्क्स को सिर्फ मिनिमम एलिजिबिलिटी के तौर पर रखा जाए, बीएचयू में भी और एएमयू में। लेकिन ये सिर्फ डीयू का है कि पहले मार्क्स के बेसिस पे होता था, तो डायरेक्ट मार्क्स के बेसिस को हटा के ना फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कर लिया जाएगा। ठीक है, अच्छी बात है। सीयूसीटी पहले भी हुआ करता था, इससे पहले हुआ करता था, तो कब कब हुआ करता था वो मैं आपको बता देता हूँ। और सेवन मेंबर की कमेटी बनी है, तो जल्द ही ये नोटिस भी आने वाली है कि कब से ये शुरू होगा, क्या एग्जाम पैटर्न्स होगा। लेकिन थोड़ा मोटा आपको बता देता हूँ, थोड़ा बहुत। ये देखिए, common entrance test C U C T pen and paper यानी ऑफलाइन एग्जाम होता था पहले, दो हज़ार दस से लेके दो हज़ार बीस तक central university common entrance test हुआ है। इसमें कितने कितने यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करती थी उसका भी नाम बताता हूँ। दो घंटे का टेस्ट हुआ करता था, दो हज़ार दस से शुरू हुआ था, साल में एक ही बार टेस्ट हुआ हुआ करता था। लेकिन अब हम सरकार सोच रही है कि ये सी you C E T है, साल में दो बार करवाया जाए और दो बार का एग्जाम में आपका जो भी बेस्ट होगा उसको काउंट कर लिया जाएगा। तो ये स्टेप अच्छा है या बुरा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
English में और हिंदी में दोनों भाषाओं में एग्जाम होता था, लेकिन जब आप एन टी ए एग्जाम लेगी तो हो सकता है कि बंगाली बंगाली भी जुड़ जाए, तमिल भी जुड़ जाए, मलयालम भी जुड़ जाए और भी भाषाएं जुड़ जाएंगी। तो पहले भी मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चंस होते थे common entrance test में, और central university और स्टेट यूनिवर्सिटी सभी इसको कट ऑफ के बेस पे लेती थी और इसका जो हेड करती थी वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान। अब मैं आपको बता देता हूं कि कितने कितने यूनिवर्सिटी है जो कि इस बेसिस पे पहले से एडमिशन लेती थी। असम यूनिवर्सिटी जो कि सेंट्रल है, central university of Andhra Pradesh, Gujarat, Haryana, Jammu, Uttarakhand, Karnataka, Kashmir, Kerala, Orissa, Punjab, Rajasthan, south Bihar और तमिलनाडु। और स्टेट यूनिवर्सिटी के बात करेंगे तो बाबा गौतम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, बाबा गुलाम शाह बादशाह university, Bengaluru doctor B R Ambedkar school of economics university और Khallikote university, Sardar Patel university of police security and criminal justice. तो स्टेट यूनिवर्सिटी इतने और central university इतने का टेस्ट पहले सी you C E T से होता था, इनके लिए नया नहीं है। एग्जामिनेशन फीस आठ सौ रुपया यू जी और पी जी के लिए, और एस सी एस टी के लिए साढ़े तीन सौ, पी डब्ल्यू डी के लिए नील था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान ही इसका एग्जाम लिया करती थी, दो हज़ार बीस में भी एग्जाम ली थी। निगेटिव मार्किंग होता था zero point two five percent. और इसमें जो सिलेबस आते थे, लैंग्वेज स्किल्स, रिसर्च प्रोग्राम्स के लिए, general awareness, mathematical aptitude, analytical skill, research methodology. उसके बाद आपका डोमेन का नॉलेज होता था fifty multiple choice of questions, यानी एक पेपर होंगे जो कि कॉमन होंगे और दूसरे पेपर जो होंगे जो स्पेशलाइजेशंस के होंगे। तो कॉमन पेपर होंगे तो उसमें आपको general awareness, mathematical aptitude, general awareness में जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड और एनालिटिकल स्किल्स, इसको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड्स भी बोल सकते हैं। तो मैं इसकी तैयारी आपको करवाऊंगा अभी से, क्योंकि कब ये सर्जिकल स्ट्राइक की तरह आपका नोटिस आ जाए और आपकी तैयारी ना हो। तो बेसिक चीज तैयारी करके रखेंगे तो आगे आपको आने वाले जीवन में भी यही सब आते हैं प्लेसमेंट्स में। किसी यूनिवर्सिटी में अगर आप पढ़ते हैं या जॉब के लिए इंटरव्यू देने जाते हैं या जॉब का टेस्ट देते हैं, चाहे यू पी एस सी का टेस्ट दो या एस एस सी सी जी एल का, सब में कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट आते ही आते हैं, जिसको जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, जिसको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड्स भी बोलते हैं, और एनालिटिकल रीजनिंग या एनालिटिकल स्किल्स। तो ये सारे जो सिलेबस है वो कॉमन है, और लैंग्वेज ज्यादातर English. तो ये जो चार सब्जेक्ट्स है इसकी मैं तैयारी करवाऊंगा। टेलीग्राम ऐप पे आपको प्यार देना है और जो भी अपडेट्स आएंगी मैं बताते रहूंगा। आपको पता भी चल गया कि ये बहुत पहले ऑलरेडी सी you C E T का एग्जाम होता आ रहा है, ठीक है। अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स का भी, पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स का भी और रिसर्च प्रोग्राम्स का भी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी अपडेट आती है मैं आपको डे बाय डे अपडेट करता रहूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। हम हैं राही ज्ञान के, फिर मिलेंगे चलते चलते। तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय भारत।